मानव जाति ने अब तक समुद्र का केवल 10 प्रतिशत ही समुद्र को एक्सप्लोर किया। अभी तो उन्हें 90 प्रतिशत समुद्र को एक्सप्लोर करना बाकी है, लेकिन इन्हीं 10 प्रतिशत ने मानव ने कुछ ऐसे जीवों को खोज लिया है जिन्हें कुदरत ने कुछ ऐसी शक्तियाँ दी हैं जो किसी चमत्कार से कम नहीं है। आज मैं आपको उन्हीं जीवों के बारे में बताऊँगा जो खुद को ठीक करने की खूबी रखते हैं। स्टार फ़िश या फिर तारा मछली अपने रंग, आकार और आकृति के लिए पूरी दुनिया में जानी जाती है, लेकिन कम लोग जानते हैं कि स्टार फ़िश की रीजनरेशन कैपेसिटी बहुत ही अनोखी है। वे न केवल अपना नया अंग विकसित कर सकती है, बल्कि अलग हुए अंग से भी अपना पूरा शरीर को फिर से विकसित कर सकती है। बहुत सी स्टार फ़िश ऐसी होती हैं कि जो टूटे हुए अंग से ही विकसित हुई होती है। हो सकता है अभी आप स्क्रीन पर जो स्टार फ़िश देख रहे हैं, ये किसी टूटे हुए अंग से ही विकसित हुई हो, जो कि अभी आपको जिस तरह से दिखाई दे रहा है। शार्क वैसे तो अपने खतरनाक शिकारी अंदाज के रूप में जाना जाता है, लेकिन यह भी अपने कई अंगों को रीजनरेट कर सकती है। वे अपने दांत को जीवन भर उगाते रह सकते हैं। एक नया दांत आने में कुछ दिन से लेकर कुछ महीने तक का समय लगता है। अगर वैज्ञानिक इसकी पूरी प्रक्रिया को अच्छे से समझ लेते हैं तो दांत चिकित्सा के क्षेत्र में क्रांति आ सकती है। एक्सोलोटस को सैलामेंडर की महासागरीय प्रजाति कहा जाता है। इनकी रीजनरेशन कैपेसिटी बहुत ही शानदार होती है। यह छोटी सैलामेंडर अपने अंग, त्वचा और यहाँ तक कि लगभग अपने शरीर के किसी भी हिस्से को फिर से उगा सकते हैं। इनके अलावा यह कभी-कभी ज़मीन पर भी दिखाई देते हैं। वैसे हमारी दुनिया में कई ऐसे सारे जीव हैं जो खुद को ठीक कर लेते हैं। कोई अपने पूंछ को ठीक कर लेता है तो कोई अपने टूटे हुए दिल को। लेकिन यह फ़िश बाकियों से अलग इसलिए क्योंकि यह मांसपेशियों के साथ मजबूत हड्डियों को भी रीजनरेट कर सकती है। दिखने में जितनी खूबसूरत है वैसे इसके गुण भी है, किसी ड्रैगन से कम नहीं दिखते। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे अपना विज्ञान यूट्यूब चैनल को।